हिंद साथियों नमस्कार। ट्रिपल सी दिसंबर 2021 एग्जामिनेशन की आज छठवीं क्लास है, जहां पर ट्रिपल सी एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हम आपके साथ डिस्कस करेंगे। यह सभी प्रश्न ट्रिपल सी की परीक्षाओं पर आधारित हैं, पिछली परीक्षाओं में पूछे गए प्रश्न हैं, इसीलिए क्लास को ध्यान से लास्ट तक आप जरूर अटेंड कीजिएगा। दोस्तों आप सभी लोग अक्सर पूछते हैं कि सर ट्रिपल सी एग्जाम की तैयारी हम कैसे करें, कौन सी क्लास अटेंड करें, क्या पढ़ें, कैसे पढ़ें। तो इसी के लिए मैंने कराई है ट्रिपल सी की कंप्लीट महामैराथन क्लास, जिसमें हमने डिस्कस किया है ट्रिपल सी एग्जाम के लिए 1100 अति महत्वपूर्ण प्रश्नों को, जो ट्रिपल सी के लेटेस्ट सिलेबस पर आधारित है और एग्जाम में पूछे गए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। कमेंट बॉक्स में आप स्टूडेंट्स का रिव्यू चेक कर सकते हैं, लगातार स्टूडेंट्स उससे सफल हो रहे हैं, तो उस क्लास को आप सभी लोग देखना मत भूलिएगा। दोस्तों ट्रिपल सी एग्जाम में Libreoffice के क्वेश्चंस बहुत ज्यादा देखने को मिलते हैं, इसीलिए मैंने Libreoffice की कंप्लीट महामैराथन क्लास करा दी है, उसे भी आप देख लीजिएगा। और ट्रिपल सी की लेटेस्ट ई बुक की लिंक वीडियो के नीचे मैंने दे रखा है, जहां पर मोस्ट इंपॉर्टेंट 2100 क्वेश्चंस का एक अलग से पीडीएफ है और Top 1000 क्वेश्चन का अलग से पीडीएफ है। दोनों का लिंक और क्लासेस का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, जाइए डिस्क्रिप्शन को विजिट कर लीजिए, वहां से आप पीडीएफ को डाउनलोड करके अपनी तैयारी को बेहतर बना सकते हैं। तो टाइम वेस्ट ना करते हुए चलिए शुरू करते हैं आज की ये क्लास, क्योंकि सीधी बात नो बकवास, यही है Abhay Excel की class. Let's begin in this topic. दोस्तों पहला प्रश्न आपका, उबंटू में नए निर्मित ब्राउजर का नाम क्या है? What is the name of new built in browser in Ubuntu? इन सभी प्रश्नों को आप मॉक टेस्ट के रूप में लेते रहिए और कमेंट बॉक्स में आंसर्स देते रहिए। वीडियो के लास्ट में आप जरूर बताइएगा कि आपके कितने क्वेश्चन सही हुए हैं। तो उबंटू में नए निर्मित ब्राउजर का नाम है Firefox. Option first is right, note कर लीजिएगा, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो उबंटू में प्रेजेंट टाइम पर जो आपको मिल रहा है ब्राउजर वो फायरफॉक्स है। अब नेक्स्ट, सेल A1 में प्रदर्शित होने वाला परिणाम क्या होगा यदि सेल A1 में सूत्र एक Libreoffice कैल्क स्प्रेडशीट है जिसे इक्वल 256 डिवाइड बाई मिन 5,0,8 लिखा जाता है। मीन्स Libreoffice कैल्क एक स्प्रेडशीट प्रोग्राम है, आप सभी जानते हैं। वहां पर एक सेल है A1 और A1 में जो वैल्यू है वो ये लिखी गई है, तो इसका परिणाम क्या होगा? आइए यहां पर हम ओपन कर लेते हैं Libreoffice कैल्क और विद प्रैक्टिकल आपको दिखाते हैं कि इसका परिणाम क्या होगा।
दोस्तों Libreoffice से एग्जाम में काफी सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसीलिए Libreoffice की मैंने एक 100 क्वेश्चन की मैराथन क्लास कराई है, उससे एग्जाम में काफी क्वेश्चन आते हैं जो Libreoffice के आते हैं, तो उसे भी आप जरूर देख लीजिएगा। वीडियो के नीचे उसका भी लिंक मैंने दे रखा है। अब हमारा क्वेश्चन था equal to fifty six divide by min bracket five comma zero comma eight bracket close. यहां पर जूम कर लेते हैं ताकि आपको अच्छे से दिखाई दे। तो यहां पर 256 है और मिन फार्मूला क्या करेगा, सबसे छोटी वैल्यू को बताएगा। सबसे छोटी वैल्यू कौन सी है, जीरो है। मीन्स ये एग्जीक्यूट होके क्या हो जाएगा, इक्वल 256 डिवाइड बाई जीरो। और जब किसी भी वैल्यू को हम जीरो से डिवाइड करेंगे तो उसका जो आंसर आता है वो ये एरर आती है। नोट कर लीजिएगा, Libreoffice कैल्क में जब किसी भी वैल्यू को जीरो से डिवाइड करते हैं तो उसका आंसर यही आएगा। तो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सेकेंड। ठीक है, नोट कर लीजिएगा, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब नेक्स्ट, वार्म बूट का उदाहरण है, मींस निम्न में से ऐसा कौन सा ऑप्शन है जो वार्म बूट का उदाहरण है, शटडाउन, रीस्टार्ट, वार्म अप या स्लीप। दोस्तों सेकंड चैप्टर के अंतर्गत मैंने आपको बताया था बूटिंग के बारे में, हार्ड बूट क्या होता है, वार्म बूट क्या होता है, कोल्ड बूट क्या होता है। अगर कोई सिस्टम चल रहा है और उसे पूरी तरह से हम शटडाउन करते हैं, प्लग से बाहर करते हैं और फिर से लगाते हैं और फिर से कंप्यूटर को ऑन करते हैं, तो इस प्रक्रिया को तो हम बोलते हैं कोल्ड बूटिंग। क्या बोलते हैं? कोल्ड बूटिंग। मींस कंप्यूटर को पूरी तरह से बंद करके स्टार्ट करना कोल्ड बूटिंग कहलाता है। वैसे ही कंप्यूटर अगर ऑन है और ऑन कंप्यूटर को फिर से रीस्टार्ट करना, ये वार्म बूटिंग कहलाता है। तो यहां पर इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सेकेंड। कभी-कभी ये भी पूछ लेता है कि पहले से ऑन कंप्यूटर को दोबारा ऑन करना क्या कहलाता है, तो वार्म बूटिंग कहलाता है। अब नेक्स्ट, इंटरनेट के लिए डायल अप कनेक्शन क्या है? Dial up connection to internet end point के मध्य फास्ट डाटा एक्सचेंज करने की अनुमति देता है। एक ऐसा कनेक्शन है जो ज्यादातर घरों में पाया जाता है। एक अच्छा एक्सपर्ट माध्यम जो लैन से कनेक्ट होता है, या फिर बोथ। बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। तो इंटरनेट के लिए डायल अप कनेक्शन क्या है? एक ऐसा कनेक्शन है जो ज्यादातर घरों में पाया जाता है। Option second is right. अब नेक्स्ट, त्वरित स्मृति डाटा स्थानांतरण एवं भंडारण दर के अनुसार सबसे मंद स्मृति का प्रकार है। बताइए ट्रू या फॉल्स। ट्रिपल सी एग्जाम में ट्रू एंड फॉल्स के लगभग 25 टू 30 क्वेश्चन प्रेजेंट टाइम पर आ रहे हैं। यहां पर बात हो रही है फ्लैश मेमोरी की। क्या फ्लैश मेमोरी डाटा स्थानांतरण मीन्स डाटा का जो ट्रांसफर है और भंडारण क्षमता जो होती है उसके अनुसार अगर इन दोनों क्राइटेरिया को देखें तो ये काफी धीमी है। तो बिल्कुल सही है, फ्लैश मेमोरी की स्पीड और डाटा ट्रांसफर दर जो है वो काफी धीमी है, काफी कम है। Option A is right. अब नेक्स्ट, इक्वल फ्लोर 1209 कामा 11 का मान क्या होगा, बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। दोस्तों triple c exam में सेलिंग और फ्लोर ये दोनों क्वेश्चन काफी ज्यादा पूछे जाते हैं, फार्मूले से दो तीन क्वेश्चन तो आ ही जाते हैं, इसीलिए मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाया था फार्मूला कैप्सूल के नाम से 40 मिनट का, जहां पर सभी फार्मूलों को मैंने एग्जाम में पूछे जाने वाले प्रश्नों के साथ बताया है। आप सर्च करेंगे यूट्यूब पर formula capsule by Abhay Excel computer तो आपको मिल जाएगा, वहां से आप उसे जरूर देखिएगा। यहां पर थोड़ा सा इसको हम समझा देते हैं कि ये कैसे वर्क करता है। तो यहां पर आप देखेंगे इक्वल फ्लोर 1209 कॉमा ग्यारह ब्रैकेट क्लोज और इंटर कर देंगे तो यहां पर इसका राइट आंसर आता है 1199। 1199 कैसे होता है, तो यहां पर देखिए अगर आप नॉर्मली 1209 को 11 से डिवाइड करें और इंटर करें तो यहां पर जो आंसर आता है वो दशमलव में आता है। तो फ्लोर फार्मूला क्या करता है, डिक्रीज करके एक ऐसी वैल्यू देता है जो दूसरी संख्या से डिवाइड हो जाए। अब यहां पर अगर जो इसका भागफल आया है 109.90, अगर यहां पर आप 109 मल्टीप्लाई 11 कर देंगे और इंटर कर देंगे तो यहां पर इसका राइट आंसर मिल जाएगा। तो इस तरकीब से भी आप इसको सॉल्व कर सकते हैं कि जो भागफल आए, भागफल में पॉइंट वैल्यू को छोड़कर उसके आगे वाली वैल्यू को आप दूसरी संख्या से मल्टीप्लाई कर देंगे, जो आंसर आएगा वही आपका होगा। ठीक है, याद रखिएगा। तो ऐसे आप समझ सकते हैं इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन फर्स्ट 1199। अब नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा मॉडल सर्वोत्तम सर्विस मॉडल के रूप में जाना जाता है? Last chapter overview of future skill and cyber security में आपका एक टॉपिक है क्लाउड कंप्यूटिंग का, जहां पर ये मॉडल्स दिए गए हैं। तो सर्वोत्तम सर्विस मॉडल के रूप में जाना जाता है कौन सा, ये आपको बताना है। इनके फुल फॉर्म्स क्या होते हैं या आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा। तो यहां पर इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी, क्योंकि ये सभी सर्वोत्तम सर्विस मॉडल के अंतर्गत आते हैं। अब नेक्स्ट, वेब कॉलर एक सर्च इंजन है। क्या वेब कॉलर एक सर्च इंजन है? ट्रू या फॉल्स, बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। तो बिल्कुल सही है, वेब कॉलर एक सर्च इंजन है, ऑप्शन फर्स्ट is right. अब नेक्स्ट, उड़ान किस वर्ष लॉन्च हुई? उड़ान क्या है? एक भारत सरकार की योजना है। किस वर्ष लॉन्च हुई? फटाफट कमेंट करके बताइए, 2015, 16, 17 या फिर 18 में। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सेकंड, 2016 में उड़ान योजना लॉन्च हुई थी। अब नेक्स्ट, वर्डप्रेस किसके लिए प्रयोग किया जाता है? बताइए, वर्डप्रेस का उपयोग किसके लिए करते हैं? वेब ब्राउजिंग के लिए, ब्लॉगिंग के लिए, वर्ड प्रोसेसिंग के लिए या सर्च इंजन के लिए? तो वर्डप्रेस का उपयोग करते हैं हम ब्लॉगिंग के लिए, ऑप्शन बी इज राइट। ठीक है, अब नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा तत्व आईओटी का तत्व नहीं है? आईओटी का फुल फॉर्म क्या होता है? इंटरनेट ऑफ थिंग्स। क्या होता है? इंटरनेट ऑफ थिंग्स होता है। यहां पर पूछा गया है कौन उसका तत्व नहीं है, पीपल, प्रोसेस, सिक्योरिटी या फिर थिंग्स। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन थर्ड सिक्योरिटी। ठीक है, सिक्योरिटी उसका पार्ट नहीं है, एलिमेंट नहीं है। अब नेक्स्ट, सर्च इंजन WWW को खोजता है। अब ट्रिपल सी एग्जाम में WWW का फुल फॉर्म भी पूछा जाता है, तो इसका फुल फॉर्म आप नोट कर लीजिएगा, वर्ल्ड वाइड वेब। जब भी आप वीडियोस को देखिए साथ में एक नोटबुक और पेन जरूर रखिए ताकि जो पॉइंट्स मैं आपको बताता हूं उन पॉइंट्स को आप नोट कर सकें। तो सर्च इंजन WWW को खोजता है, बिल्कुल सही है, ऑप्शन ए इज राइट। अब नेक्स्ट, माउस बटन को आपस में बदला जा सकता है। अब माउस बटन को आपस में बदलने का मतलब ये नहीं कि लेफ्ट वाली हम उठा के राइट में रख देंगे, राइट वाली लेफ्ट में कर देंगे, ऐसा नहीं है। मीन्स उनके वर्क को क्या हम आपस में एक्सचेंज कर सकते हैं, यही यहां पर पूछा गया है, ट्रू या फॉल्स। तो सेकंड चैप्टर मैंने आपको समझाया था विद प्रैक्टिकल कि कैसे आप चेंज कर सकते हैं और माउस की सेटिंग के बारे में। तो बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। और अगर आपने उन क्लासेस को नहीं देखा है तो चैनल को विजिट करिए, वहां पर triple C complete course in Hindi की प्लेलिस्ट मिल जाएगी, वहां पर आपको सारे वीडियोस मिल जाएंगे। तो बिल्कुल सही है, माउस की बटन को आपस में हम बदल सकते हैं। कैसे बदल सकते हैं, इसके लिए हमें जाना होगा कंट्रोल पैनल में। यहां पर देखिए कंप्यूटर प्रोग्राम्स आपके दिए गए हैं, यहीं पर आपको ऑप्शन मिलेगा माउस का। यहां पर आपको दिख रहा होगा ये माउस का ऑप्शन, यहां पर आप क्लिक करेंगे तो पहला ही ऑप्शन यहां पर देखिए मिलता है, switch primary and secondary button. अगर आप इस पर टिक कर देंगे तो जैसे ही आप टिक करेंगे यहां पर देखिए दिया गया है select this check box to make the button on the right the one you use primary function such as selecting and dragging. मतलब अभी आप लेफ्ट की से सेलेक्ट करते हैं, ड्रैग करते हैं, तो अगर आप इस पर क्लिक कर देंगे तो राइट वाला ये काम करेगा और जो लेफ्ट का काम है राइट, राइट का काम लेफ्ट करेगा। तो यहां से आप चेंज कर सकते हैं माउस की सेटिंग को, मतलब उनको आपस में बदल सकते हैं। अब एक क्वेश्चन यहीं से बन जाता है कि माउस की प्राइमरी बटन कौन सी है। तो जो लेफ्ट वाली बटन है उसको हम प्राइमरी बटन बोलते हैं और जो राइट वाली बटन है उसको हम सेकेंडरी बटन बोलते हैं। ठीक है, नोट कर लीजिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
IFSC stand for, IFSC का फुल फॉर्म क्या है? दोस्तों जब आप बैंकों में पैसे का ट्रांसफर करते हैं या ऑनलाइन लेन देन करते हैं तो अक्सर आपको आईएफएससी कोड की जरूरत पड़ती है। तो आईएफएससी का फुल फॉर्म होता है इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम कोड। क्या होता है? Indian financial system code. Option second is right. अब यहां पर आईएफएससी कोड कैसे होता है मैं आपको बता देता हूं। जैसे हमारे एरिया का पंजाब नेशनल बैंक का यहां पर यह आईएफएससी कोड दिया गया है। तब इससे क्वेश्चन पूछ लेता है कि आईएफएससी कोड में कितने अल्फाबेट और कितने नंबर्स होते हैं। तो अधिकतर जो केंद्रीय बैंकें हैं, मीन्स जो सेंट्रल गवर्नमेंट के अधीन में बैंकें हैं, उन सभी का लगभग 11 टोटल होता है, ठीक है, जिसमें 4 आपके अल्फाबेट होते हैं और 7 आपके नंबर डिजिट्स होते हैं। इस प्रकार से टोटल 11 कैरेक्टर से मिलकर आपका बनता है आईएफएससी कोड, ठीक है, नोट कर लीजिएगा। अब नेक्स्ट, सी लैंग्वेज में लिखा जाने वाला प्रथम ऑपरेटिंग सिस्टम कौन सा था? मीन्स ऐसा कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम है जो सबसे पहले सी लैंग्वेज में लिखा गया था? सी लैंग्वेज में लिखा जाने वाला पहला ऑपरेटिंग सिस्टम आपका यूनिक्स था। Option second is right, note कर लीजिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। अब next, page number status bar में कहां दिखता है? बताइए, पेज नंबर स्टेटस बार में कहां दिखता है? तो आइए विद प्रैक्टिकल यहां पर Libreoffice राइटर हम ओपन कर लेते हैं और आपको पेज नंबर दिखाते हैं, क्योंकि पेज नंबर आपको राइटर में मिलेगा, जबकि कैल्क में हमारी सीटें होती हैं तो वहां पर हमें शीट मिलेगी और इंप्रेस में हमें क्या मिलेगा, स्लाइड मिलेगा, ठीक है। तो यहां पर एरिया को ऊपर कर लेते हैं। अब आपको लेफ्ट राइट तो पता ही है, है ना, यहां पर जूम कर लेते हैं तो यहां पर देखिए पेज नंबर कहां पर है आपका, लेफ्ट कॉर्नर पे दिया गया है। मींस स्टेटस बार के किस साइड में, दाहिनी तरफ नहीं बाईं तरफ पाया जाता है, लेफ्ट साइड में पाया जाता है। तो ये इसका राइट आंसर होगा। हमारा क्वेश्चन था ये कहां दिखता है, तो लेफ्ट साइड में दिखता है, ऑप्शन ए इज राइट. अब नेक्स्ट, निम्न में से विजार्ड का ऑप्शन कहां होता है? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में रिपीट हुआ है कि विजार्ड का ऑप्शन कहां पर होता है। तो आइए यहां पर ओपन कर लेते हैं और आपको इन ऑप्शंस को दिखाते हैं, जूम कर लेते हैं। इसके लिए आपको जाना होगा फाइल मेनू में। फाइल में आप देखेंगे तो new, open, open remote, recent document, close, wizard, templates, save, save as, ये सारे ऑप्शंस मिलते हैं। तो यहां पर देखिए विजार्ड का ऑप्शन दिया गया है, जिसके अंतर्गत लेटर, फैक्स, एजेंडा, ये सारे ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं। तो विजार्ड का ऑप्शन किस मेनू में है, तो फाइल मेनू के अंतर्गत पाया जाता है, नोट कर लीजिएगा।
ओपन की शॉर्टकट की क्या है? तो कंट्रोल प्लस ओ होती है। Libreoffice राइटर में सेव की कंट्रोल प्लस एस है और सेव एज की control plus shift plus S है। ठीक है, नोट कर लीजिएगा, काफी एग्जाम में पूछा जाता है। इसी क्रम में प्रिंट प्रीव्यू की शॉर्टकट की काफी पूछता है, तो Libreoffice राइटर में प्रिंट प्रीव्यू की शॉर्टकट की control plus shift plus O होती है, प्रिंट करने की कंट्रोल प्लस पी होती है। आइए अब देखते हैं अपने क्वेश्चन की ओर। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन फर्स्ट फाइल। अब नेक्स्ट, पीओएस टर्मिनल एक डिजिटल डिवाइस है। क्या पीओएस टर्मिनल एक डिजिटल डिवाइस है? ट्रू या फॉल्स, बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन फर्स्ट ट्रू, बिल्कुल सही है। पीओएस टर्मिनल एक डिजिटल डिवाइस है। अब नेक्स्ट, वेब क्रॉलर वेब से सूचनाएं एकत्रित करता है, इसे स्पाइडर या बोट भी कहते हैं। क्या वेब क्रॉलर वेब से सूचनाओं को एकत्रित करने का काम करता है, साथ ही उसे हम स्पाइडर या बोट भी कहते हैं। ट्रू या फॉल्स? तो बिल्कुल आपका सही है, ऑप्शन फर्स्ट इज राइट. अब नेक्स्ट, फेसबुक पेज का एक ही एडमिन हो सकते हैं, मींस क्या किसी एक फेसबुक पेज का एक ही एडमिन हो सकता है? ट्रू या फॉल्स? तो बिल्कुल आपका गलत है, फेसबुक पेज का एक ही एडमिन नहीं हो सकता है, कई एडमिन हो सकते हैं। एक पर्सन कई पेजों का एडमिन हो सकता है। कभी-कभी ट्रिपल सी में ये क्वेश्चन भी पूछ लेता है कि क्या एक व्यक्ति एक ही पेज का एडमिन हो सकता है, तो ऐसा नहीं है, आप कई पेजों को चला सकते हैं, उसके एडमिन बन सकते हैं। फेसबुक के फाउंडर कौन है, ये क्वेश्चन एग्जाम में काफी पूछा जाता है। तो फेसबुक के फाउंडर हैं आपके मार्क जुकरबर्ग। कौन है? मार्क जुकरबर्ग फेसबुक के फाउंडर हैं। क्या फेसबुक पर लाइव वीडियो स्ट्रीम कर सकते हैं, ये क्वेश्चन भी काफी पूछा जाता है। तो जी हाँ, बिल्कुल सही है, हम फेसबुक पर आसानी से लाइव वीडियो स्ट्रीम कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। ठीक है, अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। एक कंप्यूटर में कई ऑपरेटिंग सिस्टम इस्तेमाल किए जा सकते हैं। क्या एक कंप्यूटर में हम एक से अधिक ऑपरेटिंग सिस्टम का इस्तेमाल कर सकते हैं? ट्रू या फॉल्स, बताइए। तो बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत नहीं है, आप एक से अधिक ऑपरेटिंग सिस्टम को इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन उपयोग करने का जो तरीका है वो अलग है। ठीक है, अब नेक्स्ट, एमआईसीआर कोड की पहली तीन संख्या क्या दर्शाते हैं? एमआईसीआर का उपयोग कहाँ किया जाता है, ये क्वेश्चन भी ट्रिपल सी एग्जाम में काफी पूछा जाता है। तो बताइए एमआईसीआर कोड की पहली तीन संख्या क्या दर्शाते हैं? तो ये शहर कोड को दर्शाते हैं। और एमआईसीआर का उपयोग बैंक में चेकों व ड्राफ्ट में किया जाता है। ठीक है, नोट कर लीजिएगा, क्वेश्चन पूछता है कि बैंक में चेक व ड्राफ्ट में किसका उपयोग करते हैं, तो एमआईसीआर कोड का उपयोग करते हैं। और इसमें जो पहले के तीन नंबर्स हैं वो शहर कोड को दर्शाते हैं, मीन सिटी कोड को दर्शाने का काम करते हैं। अब नेक्स्ट, सीएमएस का पूर्ण रूप क्या है? What is the full form of CMS, बताइए। तो सीएमएस का फुल फॉर्म होता है कंटेंट मैनेजमेंट सिस्टम। क्या होता है? Content management system. Option third is right. अब नेक्स्ट, निम्न में से कौन सी standard pointing device graphical environment में यूज होती है? मीन्स कौन सी एक ऐसी स्टैंडर्ड पॉइंटिंग डिवाइस है जो ग्राफिकल यूजर एनवायरनमेंट में यूज होती है? अब यहां पर अगर आप देखें तो कीबोर्ड भैया आपका पॉइंटिंग डिवाइस तो है नहीं, पॉइंटिंग डिवाइस आपकी यही तीनों हैं, mouse, joystick and track ball. इसमें सबसे जो स्टैंडर्ड है वो माउस है, जिसका उपयोग हम ग्राफिकल यूजर एनवायरनमेंट में करते हैं। Option B is right. अब नेक्स्ट, किस मेमोरी को बार-बार रिफ्रेश करना पड़ता है? बताइए, ऐसी कौन सी मेमोरी है जिसको बार-बार रिफ्रेश करना पड़ता है? तो इसका राइट आंसर होगा option second D RAM. D RAM को हमें बार बार रिफ्रेश करना पड़ता है, ठीक है। अब ट्रिपल सी एग्जाम में रैम का फुल फॉर्म भी पूछा जाता है, तो रैम का फुल फॉर्म क्या होता है या रैम कितनी प्रकार की होती हैं, है ना, एस रैम का फुल फॉर्म क्या है, डी रैम का फुल फॉर्म क्या है, ऐसे काफी सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो देखिए रैम का फुल फॉर्म होता है रैंडम एक्सेस मेमोरी। क्या होता है? रैंडम एक्सेस मेमोरी रैम का फुल फॉर्म। रैम के दो प्रकार हैं, एक है एस रैम, दूसरा है डी रैम। अब एस रैम का फुल फॉर्म क्या होता है, यह क्वेश्चन भी ट्रिपल सी एग्जाम में काफी पूछा जाता है। तो एस रैम का फुल फॉर्म होता है स्टैटिक रैम। स्टैटिक का मतलब स्थिर, ठीक है, static random access memory. D RAM का फुल फॉर्म क्या है? तो डायनेमिक रैंडम एक्सेस मेमोरी। अब डायनामिक का मतलब ही होता है परिवर्तनशील, जो चेंज होती रहे, इसीलिए इसको बार-बार रिफ्रेश करने की आवश्यकता पड़ती है। ऐसे ही कंप्यूटर मेमोरी प्राथमिक और सेकेंडरी दो प्रकार की होती हैं। प्राथमिक के दो पार्ट होते हैं, एक होता है रोम और दूसरा है रैम। रैम के बारे में मैंने आपको बता दिया। रोम का full form read only memory होता है। क्या होता है? Read only memory. इसके प्रमुखता तीन पार्ट हैं। कितने पार्ट हैं? तीन पार्ट हैं। कौन-कौन से? पी रोम, ईपी रोम और डबल ईपी रोम। इनके फुल फॉर्म आप जान लीजिए। पी रोम का full form programmable read only memory होता है। ईपी रोम का full form erasable programmable read only memory होता है और डबल ईपी रोम का full form electrically erasable programmable read only memory होता है। क्या होता है? इलेक्ट्रिकली या electronic erasable programmable read only memory. तो इन पॉइंट्स को आप नोट कर लीजिएगा, इनसे एग्जाम में क्वेश्चन काफी पूछे आते हैं, इसीलिए यहां पर मैंने एक्सप्लेन करके आपको समझा दिया ताकि किसी प्रकार की कोई भी दिक्कत ना हो। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
ऑपरेटिंग सिस्टम के कार्यों में मॉनिटर और प्रिंटर का संचालन करना भी होता है। क्या ऑपरेटिंग सिस्टम का यह कार्य भी है कि वो मॉनिटर और प्रिंटर का संचालन करता है? तो बिल्कुल ये ट्रू है, क्योंकि ऑपरेटिंग सिस्टम हार्डवेयर मैनेजमेंट को भी देखता है या हार्डवेयर कौन सा सिस्टम से अटैच है, सही से वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है, वहां पर कोई एरर है, इन सभी को देखने का काम करता है। ठीक है, अब नेक्स्ट, क्या उपयोगकर्ता उमंग ऐप पर राज्यवार विभागों की सेवाएं एक्सेस कर सकता है? बताइए, क्या उपयोगकर्ता उमंग ऐप पर राज्यवार विभागों की सेवाओं को एक्सेस कर सकता है? तो बिल्कुल सही है, अलग-अलग स्टेट के लोग स्टेट के अकॉर्डिंग सेवाओं का उपयोग कर सकते हैं। साइकिल केस के लिए किस कमांड का प्रयोग करते हैं? बताइए। ट्रिपल सी एग्जाम में ये क्वेश्चन काफी पूछा जाता है कि साइकिल केस के लिए किस कमांड का उपयोग करते हैं, तो शिफ्ट प्लस एफ थ्री का उपयोग करते हैं। यहां पर आइए विद प्रैक्टिकल आपको दिखाते हैं। जब आप जाते हैं फॉर्मेट में, यहां पर आपको मिलता है टेक्स्ट का ऑप्शन। यहां पर जूम कर लेते हैं तो आप देखेंगे साइकिल केस, जिसकी शॉर्टकट की होती है शिफ्ट प्लस एफ थ्री। क्या होती है? शिफ्ट प्लस एफ थ्री। ठीक है, नोट कर लीजिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो कौन सा मॉडल डिप्लॉयमेंट मॉडल है? बताइए, निम्न में से ऐसा कौन सा मॉडल है जो डिप्लॉयमेंट मॉडल है? पब्लिक, प्राइवेट, हाइब्रिड या ऑल ऑफ द अबव. तो सभी आपके डिप्लॉयमेंट मॉडल हैं, ऑप्शन डी इज राइट। अब नेक्स्ट, इक्वल राउंड सत्रह सौ पैंसठ कॉमा माइनस दो का क्या परिणाम होगा? बताइए, इक्वल राउंड सत्रह सौ पैंसठ कॉमा माइनस दो का क्या परिणाम होगा? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी अठारह सौ। ठीक है, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। कैसे हो जाएगा यहां पर देखिए, हम कर लेते हैं इक्वल राउंड सत्रह सौ पैंसठ कॉमा माइनस दो ब्रैकेट क्लोज और एंटर करेंगे तो यहां पर आप देख सकते हैं इसका राइट आंसर कितना आ गया, अठारह सौ। ठीक है, तो आज की क्लास में बस इतना ही। अगर क्लास पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिएगा, लाइक करना मत भूलिएगा और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप जरूर बताइएगा यह क्लास आपको कैसी लगी और मेरा जो होली गिफ्ट है ये आपको पसंद आया या फिर नहीं आया, ये भी आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। तो यहाँ पर सामने व्हाट्सअप नंबर दिया गया है, फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर कहीं पर भी आप फॉलो करके पीडीएफ को प्राप्त कर सकते हैं और टेलीग्राम चैनल की जो लिंक है वीडियो के नीचे दे रखी है। इसके अलावा टेलीग्राम पर Abhay Excel computer सर्च करके आप चैनल को ज्वाइन करके आसानी से पीडीएफ को प्राप्त कर सकते हैं। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। हैप्पी होली, सभी लोग एंजॉय करिए। Thanks for watching my video. फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय।